कुंडलपुर के बड़े बाबा की, परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की, परम पूज्य निर्यापक श्रमण समेत सागर जी महाराज की, परम पूज्य मुनि श्री समेत Praman Sagar Ji आदि समस्त मुनि राजों की। महाराज जी, आज मैं पूछना चाहता हूँ, आज भगवान ऋषभ देव का जन्म कल्याणक और तप कल्याणक है और सब जानते हैं तप के स्वीकार करने के उपरांत छः महीने का उपवास धारण किया उन्होंने। तदुपरांत आहार की चर्या को निकले और उनके लिए सात महीने आठ दिन तक आहार का लाभ नहीं मिला। और चर्चा ये आती है, उन्होंने ग्रस्त अवस्था में किसान के लिए उपदेश दिया कि यदि अनाज बेल खाते हैं तो मुसिका लगा दिया करो, और वह चूक गया, छः घड़ी के लिए मुसिका नहीं निकाल पाया, तो छः महीने के अंतराय कर्म का आश्रय बंद हो गया। मगर ये प्रसंग किंवदंती के रूप में ही लगता है, जहाँ तक मुझे याद है महापुराण में भी कोई ऐसी चर्चा नहीं आई है। इतना अवश्य कार्य हुआ तो कारण तो निश्चित होगा, तो आपके स्वाध्याय में कोई इसका समाधान हो तो कृपया सबको बताइए।
महाराज श्री ने बहुत ही शोधपूर्ण बात यहाँ उपस्थित की है। ये बात जरूर हम लोगों ने बचपन से सुना है कि वो बैल के मुंह में मूषिका बांधे थे, इसलिए उन्हें अंतराय हुआ। लेकिन जैसा महाराज श्री ने कहा, वैसे ही मैं कहूँगा कि मेरी स्मृति के अनुसार जितना मैंने अभी तक पढ़ा और उसमें से जो मेरी स्मृति में है, संभवतः किसी शास्त्र में ऐसा उल्लेख देखने को नहीं मिला। हो सकता है कि उनमें हो और हमारे स्मरण में ना हो। मैं ये नहीं कहता कि जो मेरी स्मृति में वही शास्त्र है, पर मुझे मेरी स्मृति के अनुसार ऐसा शास्त्र में देखने में नहीं मिला। यदि किसी को मिले तो ज़रूर अवगत कराए। बहुत सारी बातें ऐसी होती है जो लोक में बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हो जाती है। आपने आ?
हाँ, आ, बहुत सारी ऐसी बातें आ जाती हैं, जैसे अजित सागर जी महाराज कह रहे हैं कि 170 तीर्थंकर एक साथ हुए, ऐसा अजितनाथ भगवान के तीर्थ काल में हुआ था। हम लोगों ने बचपन में सुना है और किसी ने कहा ऐसा पद्म पुराण में लिखा है, अब पता नहीं, मुझे तो नहीं दिखा, अगर हो तो ज़रूर इसको भी देखा जाए। तो ऐसे बहुत सारे प्रसंग होते हैं जो चले आते हैं, लेकिन महाराज जी ने बिल्कुल सही कहा है कि बिना कारण के कार्य नहीं होता। पर मैं इसे एक कदम और आगे बढ़कर देखता हूँ।
इसमें एक बात और है महाराज जी।
मैं एक आपकी इस बात को पूरी करूँ। हम यहाँ कारण के बिना कार्य नहीं होता ये बोल रहे हैं, पर मैं मानता हूँ बिना कारण के भी कार्य हो जाता है। वो कारण है संयोग। जैसे मरुभूति और कमठ, पार्श्वनाथ भगवान ने आपस में जो बैर हुआ, दस भाव के रिकॉर्ड में पार्श्वनाथ भगवान की तरफ से कोई भी गलत काम नहीं हुआ, लेकिन हर भाव में उन पर भयानक उपसर्ग हुआ और हर उपसर्ग उपसर्ग उनके उत्कर्ष का कारण बना। अगर कोई पूछे किस कर्म के उदय से उन पर ऐसा उपसर्ग हुआ, आगम कुछ नहीं बोलेगा। पर मैं एक इसे ऐसा लेता हूं कि उनका उत्कर्ष इसी संयोग से होना था। तो क्या हम यहाँ संयोग को एक कारण के रूप में नहीं ले सकते? संयोग भी तो एक कारण है। इसी तरह भगवान ऋषभ देव के साथ ये एक संयोग भी हो सकता है। इसलिए मैं सभी को एक संदेश देना चाहता हूं, जो लोग कहते हैं मैंने अपने जीवन में कोई पाप नहीं किया फिर मेरे सिर पर ये क्यों आ गया, उन्हें पारसनाथ भगवान की हिस्ट्री पढ़नी चाहिए। समझ गए? और हर बात में कर्म को कोसने की जगह एक बात श्रद्धान में डाल दो कि जीवन में चाहे जैसी उल्टी सीधी परिस्थिति क्यों निर्मित ना हो, मुझे विचलित नहीं होना है, समता रखना है, यही मेरी साधना है। शुभ अशुभ संयोगों में समता, यही एक साधक का सबसे बड़ा धर्म है। तो मैं इसे संयोग के रूप में देखता हूँ और इस संयोग भी बड़ा कारण बन सकता है।